Hello everyone, welcome back to my channel और जो भी student मेरे लिए मेरे इस channel पर CGPDTM exam के लिए जुड़े हुए थे उनके लिए good news है कि मैं आपको per day अब CGPDTM की फिर से practice questions लेकर आ रही हूँ जिसमें मैं सारे theoretical concept discuss करूँगी और in case अगर आपको फिर से revision class चाहिए physics, chemistry history और bio की तो मुझे comment section में बताईएगा और current affair का भी अगर आपको update चाहिए तो भी मुझे बताईएगा जिसे मुझे पता चल जाएगा कि आपको क्या चाहिए और बात करते हैं कि exam की date की तो most probably 90% this time मैं मैं कहने हूँ कि exam January में होगा जो कि इनके update से पता चला है January आपका prelims होगा FAB आपका mains होगा और March में ये interview करा देंगे क्योंकि आपका अप्रिल से चुनाव शुरू हो जाएगा तो धर आपका exams नहीं होगे and मैं exam की videos इसलिए upload नहीं कर रहे थी because जब तक मुझे exam की surety नहीं थी तब तक मैं आपको क्या ही upload करती क्योंकि comment section में मुझे अच्छा नहीं लगता था जब आप पूस्ते थे मैं exam कम होगा और मेरे पास इसका कोई answer नहीं होता था तो चलिए दुबारा से preparation शुरू करते हैं मेरे साथ जैसा कि आप उस time पे जुड़े हुए थे जैसे मैंने आपको पूरा जो भी आपका general studies ता cover कराया था and जिस पे student ने मेरे videos देखी होंगे 80% students ने बोला था कि yes ma'am फायदा हुआ था सारे questions जो थे almost आपकी ही इस video से आये थे marathon class से आये थे this time again I am promising कि इस बार 90% आपको मेरे ही इस video से मिलेंगी क्योंकि जो कुछ-कुछ topic बचे रह गया था जल्दी में वो भी मैं इस बार cover कर आके चलूंगी तो चलिए शुरू करते हैं CGPDTM की practice questions को इससे आपको भी revision करने में आसानी होगी what is the SI unit of frequency frequency को हम F से show करते हैं और यह आपका जो formula होता है 1 upon time period होता है और अगर हम इसकी SI unit की बात करते हैं तो second देखो second इसकी SI unit नहीं होगी अगर हम SI unit की बात कर रहा है तो normally लोग टिक कर सकते हैं कि हाँ formula में इसका 1 by T आता है time period है तो second नहीं बिल्कुल नहीं what नहीं what second आपकी time की unit होती है what आपका power का unit होता है next देखते हैं option next option है आपका hertz और उसकी बात का option है आपका जूल तो जूल आपका energy का होता है बचा कौन सा hertz तो hertz आपका frequency का होता है एक question आपकी unit से पुरी पुरी chances से आने की unit पूछती जाएगी acceleration की unit, time की power की, energy की unit क्या है और एक आपका जो मैंने बताया था measuring device ये दोनों topic physics से बिल्कुल छोड़ करनी जाने है आपको इनसे आपका बिल्कुल one marks gifted आपको मिल जाएगा next question देखते हैं the apparent weight of a man in a lift is less than the real weight ठीके तो क्या होगा, the lift is going up with an acceleration, going down with the uniform speed, going up with the uniform speed, going down with an acceleration, तो देखो जब आप lift में बैट कर उपर जाते हो तो क्या होता है, कि आपका जो apparent weight है, इसमें क्या कह रहा है कि less than हो रहा है, जब आप उपर जाते हो तो आपका apparent weight होता है, वो आपका बढ़ा हुआ feel होता हो, और जब आप lift से नीचे जाते हो, तो आपका जो weight होता है, वो आपका कम पता चलता है, तो यहाँ पर जो option सही हो जाएगा, the lift is going down with an acceleration, तो इस case में आपका apparent weight है, वो आपका कम होगा, ठीके, कम feel होगा, next question देखते हैं, filament of an electric bulb is made of, बहुत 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 बार repeated question है, आँख बंद करके आपको tungsten लगा देना, यह question बिलकुल आपको one marks दिलाने वाले हैं, इन questions को बिलकुल भी गलत मुत करके आना, the magnet is made of steel, copper, aluminium, iron, यह question मैं आपको comment section में कोशिश करना कि comment section में मुझे इस में answer करके दिखाओ, कि जो magnet होता है, वो किस चीज़ का बना होता है, ठीक है, इससे आपकी marathon class का जो pdf था, वो भी आप revise कर लोगे, अच्छा, answer मैंने लिखी दिया है, तो फिर क्या ही बोलना है, steel और iron, ठीक है, मुझे लगा था कि स्लाइब में एंसर नहीं दिया होगा, चोड़ो में next question आपको बोलूगी, comment section में बताने के लिए, तो यहाँ पर answer हो जाएगा, जो आपका steel होता है, और iron होता है, ठीक है, SN, और आपका FE जो होता है, iron, steel, nickel, cobalt ये जो होता है, इसके तुरू आपका magnet बनता है, temporary magnet होता है, permanent magnet भी होता है, तो option याद रखना, उसमें copper और aluminium नहीं होता है, बहुत अच्छा question है, sonic sound 22,000 hertz, ultrasonic का दिया है, greater than 20 kilo hertz, infrasonic less than 20 hertz, तो कौन सो option से यह, आपको ये चीज़ याद रखना है, 20 hertz, 20 kilo hertz, 20 hertz से कम की साउंड होती है, उसको हम बोलते हैं, infrasonic, मेरे वीडियो में, मेरे notes में मिल जाएगा, जिन्नों ने भी मेरे notes नहीं परचेज किये हैं, उनके पास मौका है, उस WhatsApp नंबर पे पिंग करिए, आपको मेरे notes मिल जाएगे, 20 to 20 hertz की बीच में जो होता है, उसको हम बोलते हैं, sonic sound, और जो other than 20, more than 20 kilo hertz जो होता है, वो होता है आपका, ultrasonic, ठीक है, तो यहाँ पर आपके तीनों ही option मैच कर रहे हैं, बोल रहा है, less than 20 hertz में हैं, आपका infrasonic बिल्कुल सही बात है, greater than में बोल रहा है, ultrasonic बिल्कुल सही बात है, बीच में 20 to 20,000 hertz, यानि 20 kilo hertz is your sony, तो 1, 2, 3, all the options are correct, which of the following statement are correct about heat, ठीक है, heat के लिए अगर हम देख लिए हैं, कि it causes the sensation of hotness and coldness, ठीक है, when a heat is, body is heated, its energy decreases, और SI unit is Joule, ठीक है, SI unit में आपको first उसमें ही बता दिया Joule, ठीक है, तो ये भी सही है, यानि आपका first सही है, और third सही है, when a body is heated, its energy decreases, लिखा है कि body को heat करते हैं, अगर हम body को heat करते हैं, तो उसकी energy increase करते हैं, ना कि decrease करते हैं, slip of mind हो गया, तो यहाँ पर जो answer हो जाएगा, वो आपका first and three हो जाएगा, ठीक है, next देखते हैं, LPG consists of mainly, यहाँ पर तो option ही दिखा हुआ है, तो आप guess नहीं कर पाऊगे, methane, methane, hexane, methane जो होता है, वो LPG में नहीं पाया जाता है, important है, यह चीज़ ध्यान रखना, जो सबसे important जो component होते हैं, वो आपके butane और propane है, और आपके propylene होते हैं, तो LPG में basically butane, butane सबसे important है, butane और propane पाया जाते हैं, तो option D आपका सही हो जाएगा, which of the following is not an isotope of hydrogen, triterium, deuterium, proteium, और yuterium, तो अगर हम इसकी बात करते हैं, अगर आपके hydrogen के isotopes की बात करते हैं, तो 1H1, 1H2, 1H3, यह आपके isotopes होते हैं, यह आपका होता है, proteium, यह आपका होता है, deuterium, ठीक है, और यह आपका होता है, tridium, ठीक है, तो आप isotopes से याद रखना, जिसके आपके क्या नाम है, topping number same होता है, ठीक है, और आपका atomic mass different होता है, तो option हो जाएगा, पूछा है not, तो आपका option हो जाएगा, vitereium, next question देखते हैं, brass get discolored in the air, because of the presence of which of the following gas, oxygen, hydrogen sulfide, carbon dioxide, and the next option is, nitrogen, hydrogen, तो अगर brass जो होता है, वो आपका discolored होता है, because of the presence of hydrogen sulfide case, ठीक है, hydrogen sulfide की वज़े से, जो आपका brass होता है, वो आपका discolored हो जाता है, option B will be the right one, which of the following is a non-metal, that remains liquid at the room temperature, important question है, कौन सा आपका non-metal है, तो उसमें आप बात करोगी, bromine, bromine is the only non-metal, जो की आपका room temperature पर liquid होता है, तो option B will be the right one, next option बात करते है, permanent hardness of water can be removed by, chlorine, washing soda, potassium permagnate, और fourth option है, आपका bleaching powder, तो यहाँ पर हो जाएगा, washing soda, अगर permanent hardness को, chlorine भी वैसे use होता है, पानी को clean करने के लिए, जो आपका RO अगरा में होता है, पानी को clean करने के लिए, हम chlorine use करते है, जो आपका swimming pool का पानी होता है, उसमें भी chlorine की quantity हम ज्यादा करते है, clean करने के लिए, लेकिन जो permanent hardness को remove करता है, वो हमारा washing soda के through होता है, option B will be the right one, the filament of an electric bulb is made of, अच्छा कोशन repeated है, answer आपको पता है, tungsten will be the right answer, in which mode of the nutrition an organism derives its food from the body of another living organism without killing it, saprotropic, parasitic, nutrition, holozoic and the autotropic, तो answer हो जाएगा आपका parasitic, in which mode of nutrition an organism derives its food from the body of another living organism, without killing it, तो जगर without killing it की बात करते हैं, तो वो हो जाएगा आपका parasitic nutrition, autotropic में मतलब क्या होता है, खाना खुद से nutrition, खुद से लेते हैं, अपने से ही लेते हैं, तो यहाँ पर जो answer हो जाएगा, पर जाएगा parasitic nutrition, which of the following term denotes the internal reaction force per unit area developed as a result of applied external force, तो आपका कहरा है, तो यह आपका होता है stress की value, force per unit area, आपको मैंने बता है तो stress की बारे में, strain की बारे में, change in length divided by original length, आपको strain होता है, और उसकी बाद आप young's modulus बढ़े थे, तो यहाँ पर जो stress है, उसको हम force per unit area से define करेंगे, और वो आपका answer हो जाएगा, option A, next आता है, what is the mean value of G at earth surface, 0.98, बिल्कुल fixed question है, इसको तो बिल्कुल ही गलत नहीं करना है, बस देखो, confuse करने के लिए दे रखा है आपको, 9.8 meter per second square, यहाँ पर आपका देखो के, तो आपका C option match करेगा, तो आपको unit B आपका check कर रहे हैं, कि आपको जो acceleration है, जो आपका G है, उसकी unit आपको पता है कि नहीं, तो आप ना की B न टिक करने की बजाए, C टिक करोगे, next question देखते हैं, calorie of energy is equal to, energy की unit आपको पता है, Joule और इसकी calorie चेक करेंगे, तो आपका B option हो जाएगा, आपका 1 calorie equals to 4.2 Joule, next देखते हैं, every kilogram of sea water has approximately, how much of dissolved salt, 1 gram, 0.3 gram, 3.5 gram, 35 gram, तो option हो जाएगा, 35 gram D option, Zipsum is added to the cement, so that, क्या जरुवत होती है, जो आपका cement होता है, जो आपको घर बनाने में use होता है, उसमें हम Zipsum को क्यों add करते हैं, तो main काम होता है, slow down करने के लिए, जो आपका reaction होती है, setting of the cement can be fasted, setting of the cement can be slowed, cement strength can be controlled, तो answer हो जाएगा आपका B, क्योंकि जो आपका setting होता है, cement का, वो थोड़ा slow हो, cement में अगर जैसे ही पानी लाते हैं, हो बहुत जल्दी जम जाता है, उतनी में प्लास्टर कर ही नहीं पाऊगे, तो इसलिए हम थोड़ा सा Zipsum add करते हैं, Zipsum का formula आप मुझे, comment section में बताऊगे, ठीक है, name the organs that make up the excretory system in a humans, two kidney, ये तो आपका excretory system में आता है, two urethra, ये भी है, आपको ये वीडियो पसंद आई होगी, और आपको बिसिकली आपको पूरानी चीज़े सारी रिवाइस हुई होगी, मेरे पास दो option है, या तो मैं आपको theory की form में सारा revision करा हूँ, या question कि तू revision करा हूँ, तो मुझे comment section में update जरूर करना, कि आपको किस तरीकी से revision चाहिए, thank you so much.